आज का हमारा डिस्कशन है family. सभी के पास family होती है, किसी के पास बड़ी family होती है, किसी के पास छोटी family होती है। नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? सब अच्छे होंगे। बच के रहिए, आजकल बहुत बुखार चल रहा है। ओके, हाय दोस्तों, हे तुलुमोन, कुकू तुलुमोन, comment allez-vous tous? Je vais bien. Et vous? Hey everyone, how are you everyone? I'm good. और आप लोग? तो आज का हमारा डिस्कशन है family. सभी के पास family होती है, किसी के पास बड़ी family होती है, किसी के पास छोटी family होती है, किसी के पास न्यूक्लियर family होती है, तीन चार मेंबर्स होते हैं। तो आज का हमारा डिस्कशन family के ऊपर है। Family सबसे इमोशनल word होता है family. किसी से भी आप पूछेंगे कि अपनी लाइफ में उन्हें सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगता है, जॉब, पैसे, फ्रेंड्स, family, तो सबको family ही अच्छी लगती है और वो उनको ज़्यादा अच्छी लगती है जो दूर चले जाते हैं, जो देश से बाहर होते हैं। तो आज का हमारा डिस्कशन है family. Family में बहुत सारे लोग होते हैं, जॉइंट family है तो Uncle आंटी, चाचा चाची, कज़न्स वगैरह, ताऊ ताई सब होते हैं। छोटी family होती है तो मम्मी पापा बच्चे होते हैं। तो आज की फैम आज के टॉपिक में हम यही डिस्कस करेंगे Family members in French, कि हम different members of a family को हम क्या कहते हैं। ओके, तो चलिए let's learn family. तो in French family is la famille. Family को French में हम बोलते हैं famille, la famille। तो सबसे पहले हमारा आता है जो इम्पोर्टेंट कड़ी होती है family की, Grand parents, दादा दादी। ये एक वो कड़ी है जो सबको जोड़ के रखता है, नहीं तो सब अपनी जॉब के चक्कर से बाहर चले जाते हैं। जब कोई तीज त्यौहार होता है, कोई फेस्टिवल होता है, तो सब घर पे आते हैं। यही उनका रहता है कि अपने बड़े बुज़ुर्गों से मिल रहेंगे, अपनी family रिलेट अपनी family से मिलेंगे, रिलेटिव से मिलेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक यही है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे Grand parents. Grand parents, तो Grand parents को हम French में बोलते हैं grand parent. Grand, grand, parent means parents. Okay, उसके बाद आता है Grand parents के बाद parents, हमारे मम्मी पापा। ओके, तो parents को हम French में कहते हैं parent. Parents in French is parent. Grand parent is grand parent, grand parent. Next आता है हमारा सबसे इम्पोर्टेंट, सबकी लविंग मम्मी।
मेरी मम्मी, अगर मुझसे कोई पूछेगा मेरा बेस्ट फ्रेंड कौन है तो my mama is my best friend. सभी को अपनी मम्मी से बहुत प्यार होता है। वो एक ऐसी फैमिली मेम्बर होती हैं, वो हमेशा आपका साथ देती हैं, हर चीज़ में, दुख में, सुख में हमेशा आपका साथ देती हैं। तो चलो आज यही Learn करते हैं मम्मी को French में क्या बोलते हैं। तो mummy in French is maman. Maman थोड़ा अलग है but it's very interesting. In French mummy is maman. Second आता है Daddy. आज की डेट में सब अपने पापा को Daddy बोलते हैं, पर अभी भी हम लोग अपने पापा को, मैं अपने पापा को पापा बोलती हूँ। तो देखिए कितना इंटरेस्टिंग है। In French daddy is papa. Okay, in French, हम French में पापा अपने Daddy को बोलते हैं, पापा को बोलते हैं पापा, सेम word है। इंटरेस्टिंग ना। नेक्स्ट आता है Mother. पहले हमने मम्मी को क्या कहते हैं, अब Mother एक proper word. Okay, mother in French is mère. Mère. Next is father. Father in French is père. Père. उसके बाद आता है Daughter, बेटी। बेटियां बहुत प्यारी होती है। मैं भी अपने मम्मी पापा की बेटी हूँ और मेरे पास भी, I also have a little small daughter. Okay, I also have a daughter. Daughter बहुत ही प्यारी होती है। Okay, daughter in French is fille. Fille. आ देखिए एक इंटरेस्टिंग थिंग, गर्ल को भी हम French में fille बोलते हैं, F I double L E, fille. So daughter और गर्ल का मीनिंग सेम होता है French में। क्या होता है? अक्यूते में या त्रेमिया, fille. नेक्स्ट आता है सन। बेटे को हम सन French में बोलते हैं फीस। गर्ल को हम बेटी को बोलते हैं fille और बेटे को बोलते हैं फीस। बट एक डिफरेंस है, लड़के को हम फीस नहीं बोलते, लड़के को हम French में बोलते हैं garçon. Okay, boy is garçon in French, son is fille, fils in sense in French. Okay, लड़के को हम French में गार्सो बोलते हैं और सन को बोलते हैं फीस। इंटरेस्टिंग। नेक्स्ट आता है हमारा brother. I have two brothers. Okay, तो French में हम Brother को बोलते हैं फ्रेर। नेक्स्ट आते हैं Sister, बहन। Sister को, बहन को हम French में बोलते हैं शेयर। शेयर।
After that Wife. Wife धर्म पत्नी। पत्नी को हम French में, Wife को हम French में बोलते हैं फार्म। और इंटरेस्टिंग थिंग, लेडी को भी हम French में फार्म बोलते हैं। ओके, Wife को भी हम फार्म बोलते हैं, लेडी को भी हम French में फार्म बोलते हैं। आपने परफ्यूम्स देखे होंगे, जो परफ्यूम्स, जिनको परफ्यूम्स लगाने होते हैं, अच्छे लगते हैं। French perfumes are very famous in in the world. Okay, जो भी कोई परफ्यूम की बॉटल होता है उसके नीचे लिखा रहता है pour la homme, pour la femme, for the women, for the man. Okay, तो lady in French is femme, wife in French is femme. Next आता है Husband, पति हमारे Husband. Husband से हम क्या करते हैं, मैरिज करते हैं। तो ये देखिए इसी से हम रिलेट कर सकते हैं। In French husband is mari, mari. Interesting ना? Learn करते रहिए मेरे साथ, बहुत सारे इंटरेस्टिंग words होते हैं French में। सो, Husband को हम French में बोलते हैं मारी। नेक्स्ट उसके बाद आता है Relatives, हमारे रिश्तेदार। बहुत सारे रिश्तेदार होते हैं, चाचा चाची, मामा मामी, पर उन्हें हम Uncle आंटी ही बोलते हैं English में। तो relatives in French, in French is proche, proche. Okay, next आता है Uncle. अगर वो चाचा होते हैं उसको भी हम English में Uncle बोलते हैं, अगर वो मामा जी होते हैं उनको भी हम Uncle बोलते हैं। तो uncle in French is oncle, oncle. Très bien. Next is aunty. चाची और हमारी मामी, इनको हम आंटी बोलते हैं। In French aunty is tante, tante. Next cousins. अब Uncle आंटी के बाद आते हैं उनके बच्चे कज़न्स। तो जो मेल Cousin होता है उसको हम बोलते हैं कूजा इन French. जो लड़का होता है, जो मेल Cousin होता है इन French is कूजा। और जो फीमेल Cousin होती है उसके लास्ट में ई लगता है, ओके, और उसे कहते हैं कुजीन। तो जो मेल Cousin होता है उसे कूजा एंड फीमेल Cousin है कुजीन। नेक्स्ट आता है Father in law, हमारे सास ससुर। ओके, सास ससुर जी। तो father in law in French beau père, papa, père is papa, papa के साथ ही हम इसको लगा देते हैं beau père. Okay, and mother in law को हम French में बोलते हैं बेल मेयर, बेल मेयर। ओके, अब आप मेरे को सुनिए, écoutez et répétez après moi, मुझे सुनिए और मेरे बाद रिपीट करिए। Again we are going to repeat these words. Okay, firstly will start from parents, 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 Très bien. Grand parents, grandparents. Grand parents. In French, grandparents are grand parents. Next, maman, mama. Maman. Mama in French is maman. Daddy in French is très bien, very good. Papa. Keep on learning. Next, mother is mère. Father is père. Daughter. Daughter in French is fille. Girl also in French is fille. याद रखिएगा, Daughter और गर्ल को फिर हम बोलते हैं fille. नेक्स्ट आता है son. Son in French is fils. Fils. Boy को हम French में garçon. Garçon. Écoutez-moi et répétez. Next, brother. Brother in French is frère. Sister in French is sœur. Sister, sœur. बहन को हम French में sœur बोलते हैं। Wife, femme. Okay, wife को हम French में femme बोलते हैं। और लेडी को भी याद रखिएगा, लेडी को भी हम French में femme बोलते हैं। नेक्स्ट, Husband. Husband के साथ क्या करते हैं हम? Très bien, very good, you are learning the things. Marriage करते हैं तो French में हम Husband को mari. Écoutez-moi, répétez, okay, mari. Next, relatives. Proche, oncle. Uncle is oncle. अब वो मैटरनल Uncle हो या पेटर्नल हो, both are oncle. Auntie is tante. Aunt is tante in French. Next, male cousin is cousin and female cousin is cousine. Father-in-law is beau-père and mother-in-law is belle-mère. Très bien. Very good दोस्तों, très bien. Please मेरे साथ French सीखते रहिए, रिपीट करते रहिए और अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करिए।
Tout le monde.
Okay, please learn with Neelima, learn French with Neelima. अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई प्रॉब्लम आती है, कोई क्वेरी आती है, कोई क्वेश्चन है, तो प्लीज़ मेरे को फीडबैक सेंड करिए, प्लीज़ कमेंट मी। ओके, आपको कुछ grammer से रिलेटेड, आपके कल्चर एंड सिविलाइजेशन से रिलेटेड इन French अगर कोई क्वेश्चन हो तो please send me. Okay, please comment me, write down your query in the comment box. Definitely I am going to reach you. Okay, I am going to cover those topics. Okay, okay, au revoir étudiants, au revoir tout le monde, à bientôt, see you.